अस्सलाम वालेकुम जी। जैसा कि हमने लास्ट लेसन में कुछ क्वेश्चंस के बारे में जानने की कोशिश की थी कि what question to ask to start the process for designing a logo. तो इस लेसन में हम लोग देखेंगे कि logo की कौन कौन सी टाइप्स हैं और कौन सी टाइप किस मकसद के लिए यूज़ की जाती है। तो फॉर एग्ज़ाम्पल जैसा कि हमने केस स्टडी ली कि we are going to design a logo for a filtered water company जो वाटर फ़िल्टर करती है और उसके बाद उसको बॉटल्स में पैक करती है। तो हमने ये देखना है कि उस कंपनी के लिए logo की कौन सी टाइप बेहतर रहेगी। ठीक है, तो पहले हम टाइप्स को अंडरस्टैंड करते हैं कि logo की कौन कौन सी टाइप्स हैं और उसके बाद हम इसमें से एक टाइप को चूज़ करेंगे। उसके बाद हम जाएंगे माइंड मैपिंग की तरफ, राइट। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारे पास सेवन डिफरेंट टाइप्स हैं जी। Abstract mark, mascot logo, combination mark, emblem logo, letter mark, pictorial and word mark. ठीक है, इन सारों में क्या डिफरेंस है, कौन सा टाइप कब यूज़ की जा सकती है। सो, यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले है लेटर मार्क। ठीक है, तो मैंने कुछ कंटेंट को हाईलाइट किया हुआ है, ये लिंक मैं आपसे शेयर कर दूंगा, आप मज़ीद भी इस लिंक पे जाके इस कंटेंट को रीड कर सकते हैं और बेहतर तरीके से इन टाइप्स को अंडरस्टैंड कर सकते हैं, राइट। तो लेटर मार्क्स हमारे पास क्या है, एग्जांपल्स की तरफ जाते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो लेटर मार्क्स एक्चुअली किसी भी कंपनी के इनिशियल लेटर्स हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल ये देखें नासा, आज तक हम नासा ही वर्ड सुनते आए हैं और उनके लोगों में भी NASA N A S A initials he use हुए हैं। अगर इस कंपनी के पूरे नाम की बात करें तो that is National Aeronautics and Space Administration. ठीक है, तो लेटर मार्क्स कहाँ पे ज़्यादा सूटेबल हैं, जब कंपनी के नाम बहुत लंबे हों। ठीक है, जैसा कि नासा की हमारे पास एग्जांपल है। तो अगर आपके पास जो भी कंपनी का नाम है वो टू थ्री वर्ड्स के ऊपर जा रहा है तो वहाँ पे आप इनिशियल्स की तरफ जा सकते हैं, जैसे आई बी एम है, सी एन एन है, एच पी है, एच बी ओ है, राइट। तो इस चीज़ का हम ख़ास ख्याल रखेंगे कि अगर कंपनी का नाम बहुत बड़ा है, जो क्लाइंट की इन्फॉर्मेशन हमारे पास आ रही है, तो हम उसको सजेस्ट करेंगे कि आप पूरे नाम को यूज़ ना करें, आप इसके इनिशियल्स की तरफ जाएं। ठीक है, इसके अलावा और भी इसके मल्टीपल सॉल्यूशंस हो सकते हैं, वो हम जब सारी टाइप्स को देख लेंगे तो आपको पता चलेगा अच्छा और हम किन किन वेज़ की तरफ जा सकते हैं अगर कंपनी का नाम बहुत बड़ा है तो इनिशियल्स की तरफ जाया जा सकता है। या अगर आपका जो ब्रांड है वो वेल नोन ब्रांड है, वो इस्टेब्लिश्ड ब्रांड है, तो फिर आप इनिशियल्स के ऊपर जा सकते हैं। अगर आप बिल्कुल स्टार्ट कर रहे हैं, आपका बिज़नेस बिल्कुल नया है, तो इट इज़ नॉट रिकमेंडेड कि आप लेटर मार्क को अपने बिज़नेस के लोगों के तौर पर यूज़ करें। ठीक है, उसके बाद हम आते हैं जी वर्ड मार्क की तरफ। तो वर्ड मार्क एक्चुअली क्या है? वर्ड मार्क उस पूरी कंपनी का नाम है जो आप उस logo में यूज़ करेंगे। जैसे कि गूगल हमारे पास है, कोका कोला हमारे पास है, वीज़ा की एग्जांपल हमारे पास है, ठीक है। So Google logos is a great example of this. तो इसमें बिज़नेस का पूरा नाम यूज़ किया जाता है। अ, इसके बाद अच्छा, यहाँ पे ये जो वर्ड मार्क्स हैं इसमें जो फॉन्ट है दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। आप क्या फॉन्ट चूज़ करेंगे, सो इस चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। तो यहाँ पे हमारे पास एक एग्जांपल है कि fashion, for example fashion company है जो कि फैशन डिज़ाइनिंग में इन्वॉल्व है, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ऐसा logo यूज़ करेंगे, आ, ऐसा फॉन्ट यूज़ करेंगे जो क्लीन होगा, एलिगेंट होगा, ठीक है। और अगर किसी गवर्नमेंट एजेंसी के लिए हम logo design कर रहे हैं तो उसके लिए हम थोड़ा सा हैवियर फॉन्ट यूज़ करेंगे। तो फॉन्ट की selection is very important when you are going with the word marks, ठीक है। इसके बाद वर्ड मार्क्स कब यूज़ किए जाएं, लेटर मार्क्स कब यूज़ किए जाएं, तो यहाँ पे हमारे पास कुछ बेसिक्स एग्जांपल हैं कि अगर आपका जो बिज़नेस है उसका बहुत लंबा नाम है, हैव अ लॉन्ग नेम, तो आप लेटर मार्क्स की तरफ मूव करें, ठीक है। और अगर आपका न्यू बिज़नेस है, आपका नया बिज़नेस है, तो आप वर्ड मार्क को प्रेफर करें। तो आपको इन डिफरेंट टाइप्स का पता होगा। तो फॉर एग्जांपल कल को क्लाइंट आपके पास आता है और वो इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करता है, तो आप उसको इन नॉलेज की बेस पे, इस इंफॉर्मेशन की बेस पे सजेस्ट कर सकते हैं कि आपके लिए कौन सी टाइप ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। तो अगर उसका नया बिज़नेस है उसको सजेस्ट करें कि वर्ड मार्क की तरफ जाएं ताकि लोग आपके बिज़नेस के नाम के साथ फेमिलियर हों। इसके बाद हम नीचे आते हैं जी, तो यहाँ पे मज़ीद आप और भी इसमें चीज़ें देख सकते हैं कि और हमारे पास क्या-क्या बेहतर ऑप्शंस हैं। थर्ड हमारे पास एग्जांपल है पिक्टोरियल मार्क्स की, logo सिंबल्स। तो पिक्टोरियल मार्क्स एक्चुअली है क्या? पिक्टोरियल मार्क अगर आप देखें तो आपको यहाँ पे एक एप्पल बना हुआ नज़र आ रहा है और कंपनी का नाम भी एप्पल है, ठीक है। तो जो कंपनी का नाम है उससे रिलेटेड सिंबल आप लोगों में यूज़ करें। जैसे यहाँ पे ट्विटर है तो जो बर्ड है उसको यूज़ किया गया है उसकी ट्वीट से, ठीक है, क्योंकि वो दैट प्रोनाउंस साउंड ट्वीट, तो वहाँ पे उस बर्ड को यूज़ किया गया है और क्योंकि वो रिलेट करता है उस कंपनी के नाम के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास कंपनी का नाम है टारगेट बुल आई, तो एक टारगेट का सिंबल ही यूज़ किया गया है जो रिलेट करता है उस कंपनी के नाम के साथ, ठीक है। तो ये हमारे पास एक थर्ड फॉर्म है that is known as pictorial marks, कि आप वो सिंबल्स यूज़ करें जो उस ब्रांड नेम के अंदर यूज़ हो रहे हैं।
नीचे चलते हैं जी, logo की चौथी टाइप की तरफ आते हैं, एब्स्ट्रैक्ट logo मार्क। तो abstract logo mark is made up of geometric shapes, और यहाँ पे ज्योमेट्रिक शेप्स को यूज़ करते हुए what the company does, company क्या करती है, ये सिंबल्स उसको रिप्रेजेंट करते हैं in an abstract form, right. तो आप डिफरेंट कलर्स को यूज़ करते हुए, डिफरेंट शेप्स को यूज़ करते हुए कंपनी क्या करती है उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसा कि हमारे पास एग्जांपल है नाइकी की, तो उसका जो स्वूश, अ, सिंबल है वो मूवमेंट और फ्रीडम को रिप्रेजेंट करता है। इसके बाद हम आते हैं जी मैस्कॉट logos की तरफ। अ, तो mascot logos includes an illustrated character, ठीक है, और it is a great way to, uh, create your own brand spokesperson, ठीक है। यहाँ पे आपके पास डिफरेंट एग्जांपल्स हैं, लेकिन अगर मैं एग्जांपल आपके साथ शेयर करूँ तो यहाँ पे हम सर्च करते हैं कमांडर सेफ गार्ड, ठीक है। तो ये सेफ गार्ड जो सोप है ये उसका एक मैस्कॉट है। तो उन्होंने इस मैस्कॉट को यूज़ करते हुए अपना, अ, डिफरेंट एनिमेशन सीरीज़ भी शुरू की थी। Maybe you have seen the animations, और उन्होंने इस करेक्टर को अपने ब्रांड को बिल्ड करने के लिए यूज़ किया था। For example they are going to, uh, conduct an event, और उसमें एक बंदा जो कि, अ, सेफ गार्ड की शक्ल में, कमांडर सेफ गार्ड की शक्ल में आता है। So you, you would love to, uh, take a selfie with commander safe guard. Uh, तो it's a very good thing कि अगर आप अपने किसी मैस्कॉट को यूज़ करें logo के अंदर तो आप अपने ब्रांड का स्पोक्स पर्सन क्रिएट कर सकते हैं, राइट। तो इसमें और भी डिफरेंट एग्जांपल्स आ जाती हैं, जैसे कि, अ, अगर आप पी एस एल देखते हैं, क्वेटा ग्लैडिएटर मैस्कॉट, तो क्वेटा ग्लैडिएटर का आपको मैस्कॉट एक नज़र आएगा स्टेडियम के अंदर, ठीक है। तो अगर आप लोग यहाँ पे क्वेटा ग्लैडिएटर का logo देखें तो यहाँ पे आपको एक मैस्कॉट नज़र आ रहा है, और इसी को यूज़ करते हुए they have created a character जो कि इस टीम को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो ये जो मैस्कॉट logos हैं ये किसके लिए ज़्यादा सूटेबल हैं, सो सपोर्टिंग इवेंट्स के लिए आप इनको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मज़ीद देखते हैं जी कि when to use pictures and symbolic logos. तो एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि पिक्टोरियल और एब्स्ट्रैक्ट मार्क्स बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं अगर आपकी एक मल्टीनेशनल कंपनी है। फॉर एग्जांपल आपकी, आप एक ऐसा ब्रांड ओपन कर रहे हैं, uh, जो पाकिस्तान में भी उस लोग उस प्रोडक्ट को यूज़ करेंगे और जापान में भी उस प्रोडक्ट को यूज़ किया जाएगा। सो जापान में जो उनकी एक नेटिव लैंग्वेज है वो डिफरेंट है, दैट इज़ जापानीज़। तो अगर आप अपने logo के अंदर कोई वर्ड यूज़ करते हैं, फॉर एग्जांपल कोई पाकिस्तानी वर्ड यूज़ कर लेते हैं, अ, तो Japanese people will not recognize that name, ठीक है। तो वहाँ पे पिक्टोरियल मार्क्स या एब्स्ट्रैक्ट मार्क्स यूज़ करना ज़्यादा यूज़फुल है एंड पीपल कैन रिकग्नाइज, क्योंकि अगर आप पिक्टोरियल के अंदर कोई ड्रॉप यूज़ करते हैं, कोई वाटर का कोई स्प्लैश दिखाते हैं, सो एवरीबॉडी कैन रिकग्नाइज कि ये कोई वाटर के साथ इस कंपनी का लिंक है। तो अगर आप फॉर एग्जांपल कोई नाम यूज़ करेंगे, आप वर्ड मार्क्स यूज़ कर लेते हैं अपने लोगों के अंदर, तो वहाँ पे आप कोई उर्दू का नाम यूज़ करते हैं कि साफ़ पानी, तो Japanese people will not recognise what this साफ़ पानी इज़ अबाउट। तो pictorial and abstract marks are useful if your company is going multinational. इसके अलावा हमने पिक्टोरियल मार्क्स देखा था, जैसे कि एप्पल के लोगों के अंदर हमें एप्पल नज़र आ रहा है, ट्विटर के लोगों के अंदर हमें एक बर्ड नज़र आ रही है, राइट। तो pictorial marks are not useful, are not recommended for a business जिसकी services products in the future बाद में चेंज हो सकती हैं। जैसा कि आप किसी ऐसे फास्ट फूड ब्रांड के लिए एक logo design करते हैं जो कि फ़िलहाल पिज़्ज़ा सेल करते हैं और आप पिज़्ज़ा को यूज़ कर लेते हैं उस logo design के अंदर, और कल को they start selling sandwiches, burgers and और कुछ और प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर देते हैं, so this logo will become irrelevant, ठीक है। So pictorial marks are not useful अगर आपने कल को अपनी सर्विसेज प्रोडक्ट्स चेंज करनी है तो। इस केस में आप एब्स्ट्रैक्ट मार्क्स की तरफ जा सकते हैं और यहाँ पे कोई ऐसी फीलिंग दे सकते हैं, कोई ऐसी रिफ्लेक्शन दे सकते हैं जो फास्ट फूड को रिप्रेजेंट करे, लेकिन एग्जैक्टली वो किसी प्रोडक्ट को ना रिप्रेजेंट कर रहा हो, तो yes you can go with the abstract marks. इसके बाद हम आगे आते हैं कि मैस्कॉट logos कब यूज़ किए जाएं। जब आपकी जो ऑडियंस टारगेट है दैट आर फैमिलीज़, चिल्ड्रंस, तो वहाँ पे मैस्कॉट logos ज़्यादा रिकमेंडेड हैं। इसके अलावा हम एक और चीज़ का ख़ास ख्याल रखेंगे, जब भी हम मैस्कॉट logos को यूज़ कर रहे हैं तो रिस्पॉन्सिव logo बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपका logo बहुत कॉम्प्लेक्स है, उसमें आपने बहुत ज़्यादा कलर्स यूज़ किए हुए हैं, उसमें बहुत डिटेल्स हैं और कल को आपने उसको बिज़नेस कार्ड के ऊपर प्रेजेंट करना है, तो जब उसका साइज़ छोटा किया जाएगा उसकी डिटेल्स सारी हाइड हो जाएंगी। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर आप मैस्कॉट logos की तरफ जा रहे हैं उसके रिस्पॉन्सिव वेरिएंट्स ज़रूर बनाएं। तो रिस्पॉन्सिव वेरिएंट्स के लिए भी हम डिफरेंट गाइड्स को देखेंगे। इसके बाद हमारे पास कम्बिनेशन मार्क्स आ जाते हैं। ये logo टाइप सबसे ज़्यादा यूज़ की जाने वाली टाइप है, द कम्बिनेशन मार्क। और फॉर एग्जांपल अगर आप न्यू कंपनी हैं तो आप इसमें वर्ड मार्क और एब्स्ट्रैक्ट मार्क दोनों को यूज़ कर सकते हैं, या पिक्टोरियल मार्क और वर्ड मार्क को यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो आपको एक कंपनी नज़र आ रही है दैट इज़ लैकोस्टे, और यहाँ पे आपको एक क्रोकोडाइल नज़र आ रहा है। तो people will start recognizing this crocodile with your company name. तो कल को अगर आपने लोगो को थोड़ा सा मिनिमल वर्जन में कन्वर्ट करना है, so you can remove this name, और जो क्रोकोडाइल आप कहीं पे अगर प्रेजेंट करेंगे, people will start recognizing this crocodile, और उनको पता होगा कि that this crocodile represents Lacoste. Seventh हमारे पास है जी emblem logos. Emblem logos that is actually the font inside a symbol और एन आइकॉन, ठीक है, और इसको स्कूल, ऑर्गेनाइजेशंस और गवर्नमेंट एजेंसीज़ के लिए ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। तो आप लोगों ने आपको ये खुद डिसाइड करना है कि कौन सा logo आपकी कंपनी के लिए बेहतर है। See you in the next lesson. Thank you so much.